इस वक्त हमारे साथ मोकामा विधानसभा के विधायक और पूर्व विधायक Anant Singh की पत्नी नीलम देवी हैं। सबसे पहले मैम आपको जीत की बहुत बहुत बधाई हो।
जी धन्यवाद।
ये बताइए कि इतनी बड़ी जीत, और मुझे लगता है कि ये छठी जीत है, तो श्रेय किसको देंगी?
जी जी। वहाँ मोकामा की जनता को ही हम श्रेय देते हैं। और माननीय विधायक जी जो सत्रह साल से मोकामा में विकास किए हैं और लोगों की सेवा किए हैं, उनका रिजल्ट है।
आपको नहीं लगता है बहुत बड़ी बात है? कारण कि पिछले अगर तीन चुनाव को अगर देखें तो विधायक जी जो हैं वो जेल के अंदर हैं, उसके बाद भी इतनी बड़ी जीत।
जी देखिए, विधायक जी का जो किया हुआ है विकास और जो जनता के दुख में सुख में रहते हैं और हमेशा मोकामा के विकास के बारे में ही सोचते रहते हैं और जनता की सेवा के बारे में, तो वही का परिणाम और वही रिजल्ट है, जनता का आशीर्वाद है।
करीब सोलह हजार कुछ वोटों से आपकी जीत हुई है, सामने में जिसकी हार हुई है BJP उम्मीदवार थी, तो आपको नहीं लगता है कि BJP ने भी काफ़ी अच्छा चुनाव लड़ा है, क्योंकि 20 दिनों में इतनी बड़ी जीत, करीब बासठ हजार वोट लाना, और सबसे बड़ी बात है कि 28 सालों के बाद BJP ने अपना उम्मीदवार वहां उतारा था।
जी BJP तो चुनाव लड़ी, लेकिन पहले ही हम बोल दिए थे कि यहाँ कमल खिलने वाली नहीं है। हर पंचायत में, पंचायत बाय पंचायत वो भाजपा का दो दो विधायक उतार दिए थे, लेकिन हम तो पहले ही कह दिए कि मोकामा की जनता सबको नकार देगी, बाहरी लोगों की कोई यहाँ पर वजूद नहीं है, यहाँ पर सिर्फ लालटेन जलेगी।
BJP वाले ये भी कह रहे हैं कि ये जो जीत है ये Anant Singh की जीत है, छोटे सरकार की जीत है, ये नीतीश कुमार की या तेजस्वी की या सरकार की जीत नहीं है।
जी देखिए, हम लोग तो सातों दल में हैं, सातों दल का महागठबंधन है, सबका आशीर्वाद है और विधायक जी का किया हुआ विकास और सेवा।
लेकिन आपको नहीं लगता है कि कुछ नेता अगर चुनावी प्रचार में जाते तो ये जीत का जो फासला है ये और ज़्यादा होता?
जी नहीं, जो जीत हुआ है बहुत मार्जिन से जीत हुआ है, ऐसी बात नहीं है। BJP, अब हम क्या बोले, नहीं बोलना चाहिए। यहाँ पर किसकी लड़ाई थी, ललन सिंह का तो कोई अता पता नहीं था, मोकामा वाले का किनकी लड़ाई थी सब लोग समझ रहे हैं, नाम नहीं लेना चाहते हैं, लेकिन जीत किनका हुआ, मोछ का ही, और जनता की जीत हुई।
लेकिन ये भी सच है कि अगर महागठबंधन का नेताओं का पूरा सपोर्ट मिलता तो ये जीत और भी बड़ी होती।
जी नहीं, सबका सपोर्ट था, इसमें कोई दोषी नहीं है, सबका आशीर्वाद था, सबका सपोर्ट था। यहाँ पर कोई
जहाँ तक मेरी जानकारी है कि कल आपने राबड़ी देवी से मुलाकात की है, तेजस्वी यादव से मुलाकात की है और नीतीश कुमार से मुलाकात की।
जी जी जी, सबसे
तो ये समझा जाए कि नीलम देवी जो है वो नीतीश सरकार के अगले कैबिनेट में शामिल होंगी, मंत्री बनेंगी?
अब वो तो जी अब अभी हम कैसे बोले, वो तो बात की बात है, समय बताएगा।
नहीं, एक इच्छा भी तो होती है ना, कारण मंत्री बनना एक बड़ी ज़िम्मेदारी है, तो उसके लिए आप तैयार हैं?
वो तो है। अगर सरकार हमको ज़िम्मेदारी देगी तो हम पूरा पूरा तरह से उसका निर्वहन करेंगे, ऐसी बात थोड़े है।
ये बताइए, आप पहली बार विधायक बनी हैं, उसके पहले आप घर रहती थी, घर को संभालती थी, अब आप विधायक बन गई, आपको क्षेत्र भी देखना है, घर भी देखना है और विधानसभा भी देखना है, कैसे बैलेंस करेंगी इन सब चीज़ों को?
जी जी, सब कर लेंगे, उसके लिए तो हम एकदम तैयार हैं। और ईश्वर की सबसे बड़ी, बहुत बड़ी कृपा है हम पर, ऐसी बात नहीं है, उनका हाथ है। किचन भी देखेंगे, जनता की सेवा भी करेंगे और क्षेत्र भी भ्रमण करेंगे और विधानसभा में जो वहाँ मोकामा क्षेत्र की समस्या है उसका उस उसके लिए आवाज़ भी उठाएँगे।
क्षेत्र के लोगों की ये भी समस्या रहती थी कि विधानसभा में हमारे जो विधायक जी हैं वो अपनी बातों को रखते नहीं हैं, तो आप विधानसभा में मोकामा की जो समस्या रहेगी उसको उठाएँगी?
जी देखिए, माननीय विधायक जी उठाने से पहले ही सारे काम कर देते थे, उठाने का ही प्रश्न ही नहीं था। और जो भी है उसका हम ज़रूर विधानसभा में समय आएगा तो आवाज़ उठाएँगे।
ये जो अनंत सिंह की जो छवि बनी हुई है इसको कैसे दूर करेंगी?
कौन?
ये बाहुबली की जो छवि है, लोग कहते हैं बाहुबली अनंत सिंह, तो ये क्या सुनने में अच्छा लगता है या लगता है कि नहीं इसको दूर करने की ज़रूरत है?
देखिए, पहले तो विरोधी लोग बाहुबली बोलते हैं, ये बाहुबली है ही नहीं, ये जनबली है। जनता, जिसको जनता में है प्यार है, जनता का आशीर्वाद है तो, तो जनबली होते हैं। बाहुबली कहाँ से हैं? बाहुबली तो विरोधी लोग बोलते हैं।
मोकामा विधानसभा की अगर बात करें तो सबसे बड़ी जो समस्या है वो टाल की समस्या है। पिछले कई सालों से जो खेती है वो नहीं हो रही है, किसान बेहाल है, तो उसको कैसे दूर करेंगे?
ये टाल की समस्या के लिए 2015 में ही हम धरना भी दिए थे मोकामा ब्लॉक में, और जो किसान टाल पर ही तो निर्भर है, दाल का कटोरा माना जाता है टाल, मोकामा की टाल, तो उसका जो भी समस्या है हम माननीय तेजस्वी जी से मिलकर, माननीय नीतीश जी से मिलकर इस इसके लिए हम माने आवाज़ उठाएँगे और कोशिश करेंगे कि इस समस्या किसान का दूर हो।
बेहतर ये भी होगा कि अगर आप मंत्री बन जाती हैं तो पावर ज़्यादा होगा, तो टाल की समस्या दूर करने में और ज़्यादा आसानी होगी।
तो बाद की बात है ना, जो सरकार के निर्णय होगी वही तो हम पालन करेंगे।
तो हमारे साथ ही नीलम देवी काफ़ी खुश हैं और काफ़ी आश्वस्त भी हैं कि हमारे क्षेत्र की जो भी समस्या होगी, चाहे टाल की समस्या हो या फिर बेरोजगारी की समस्या हो, वो अपने लेवल पर ज़रूर दूर करेगी। कैमरामैन ऋषि के साथ सौरभ कुमार, Patna, News 24।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24।